नमस्कार किसान साथियों, मैं हूं सोनू चौधरी और इस वक्त मैं मौजूद हूं आलू के एक खेत में और आज मैं आप लोगों को सीधे जानकारी दूंगा कुफरी पुष्कर के बारे में और जो कि यहां पर सादाबाद जनपद हाथरस में कुफरी पुष्कर जो नया प्रजाति का आलू है वो यहां पर हुआ है। अगर बात करें जो कुफरी पुष्कर होता है वो कैसा होता है, आप जानना चाहते हैं तो कैसा होता है, ये लंबे और अंडाकार का आलू होता है, इसमें आँखें भी होती हैं, सफ़ेद गूदा व चिपचिपे रचने वाले होता है, जो बिजाई के साठ से सत्तर दिनों में ये आलू खोद लिया जाता है। और जिस जिस जगह पर हम मौजूद हैं वो गाँव है उगई और तहसील सादाबाद जनपद हाथरस में। और यहाँ पर हम देखेंगे ये जो है आलू की क्रॉप जो है सत्तर दिन की हो चुकी है, जिसे पुष्कर प्रजाति का आलू लगाया गया है। ये खासकर इस आलू की खास बात है कि ये जो है रेतीली मिट्टी में होता है और इसमें पानी भी कम मात्रा में लगता है और इसकी जो चाल होती है वो लंबी होती है और सफ़ेद आलू बिल्कुल रेगुलर है, मतलब अगर आप देखें तो सुंदर कवच में निकलता है, गोल गुलाई भी नहीं है और डीपली काला भी नहीं है होता है, तो वो लंबी चाल का और सफ़ेद होता है। और आज ही आलू के बारे में अगर हम बात करें तो जरा इधर आइए, और ये आलू की अगर हम क्वालिटी देखें तो देखिए क्वालिटी में यहाँ पर जो आलू है वो मैं निकाल के दिखाता हूँ। तीन परत वाला आलू बताया जाता है ये जो है। और इसमें अगर हम बात करें तो आलू का जो नस्ल होती है, देखिए मैंने जैसा कि आपको बताया था लंबी छाल का। तो किसान भाइयों देखिए आलू खुदाई खोद के देख रहे हैं, जैसा कि हमने आपको बताया था रेतीली मिट्टी में और लगभग आलू जो है काफ़ी अच्छी पैदावार निकल रही है। देखिए जैसा कि इसका क्वालिटी होता है, क्वालिटी जैसे मैंने आपको बताई थी सेम क्वालिटी है। और मैं भी इस आलू को खोद के देख रहा हूँ और आप खुद देख सकते हैं एक पेड़ में कितने आलू पे, पेड़ हैं और अभी इसमें अभी बचा हुआ है। तो अभी नीचे वाला परत, कितनी परत आती है इसमें?
नीचे वाला पत्ता तीन परत आती है।
तीन परत आती हैं। तो तीन परत में देखिए आलू अभी निकल रहा है। इसमें जो पेड़ हमने कितने खोदे थे, कितने पेड़ थे ये?
एक एक पेड़।
एक पेड़ में, और एक पेड़ में अगर आप देखें तो अभी एक आलू इसमें दबा हुआ है। तो देखेंगे अभी खोद रहे हैं, देखिए अभी ये देखिए
गिनो क्या
अभी आलू भी गिन के दिखाएंगे आपको, टेंशन ना लीजिए क्योंकि अभी हम इसमें लग रहे हैं कि जो आलू है वो कितना है।
तो बीजों को ना सड़ो।
अभी बीज का भी नहीं सड़ा, चलिए कोई बात नहीं। अब आप ये देखिए ये कुफरी पुष्कर है। कुफरी पुष्कर की अगर बात की जाए तो चाचा जी जरा
पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह चौदह वो हैं।
चौदह और जो किर्री रह गई है
और बाकी छोटे छोटे हैं, बाकी वो अलग है।
बाकी छोटे छोटे हैं। तो पैदावार कैसी है इस कुफरी पुष्कर की? आप भी इस जब देखने आए, जब हम वीडियो बना रहे हैं तो आप भी देखने आए इस पुष्कर की खेती को, क्या है ये,
बहुत अच्छी खेती है ये तो, और अच्छा आलू फूलता है इसका, कोई ख़राब नहीं है।
कितने दिन की क्रॉप हो गई होगी लगभग ये? खुदाई की है तो ये आलू है। चलिए एक पेड़ के नीचे कुल कितने आलू हैं?
चौदह पंद्रह आलू हैं, लेकिन बाकी छोटे और उसके अंदर हैं।
मतलब भी छह छोटे मान लें तो बीस तो हैं एक पेड़ के नीचे।
हाँ आराम से बीस बीस।
तो यानी कि जैसा कि कुफरी पुष्कर के बारे में मैंने बताया था अभी आप लोगों को कि ये कुफरी पुष्कर है, ये दौड़ी पैदा यानी दोगुनी पैदा दे जाता है और ये भी क्रॉप जो है साठ से सत्तर दिन में पूरी कंप्लीट हो जाती है। अब देखिए आलू भी काफ़ी मोटा है, एक पेड़ के नीचे पंद्रह चौदह पंद्रह तो इन्होंने लिखा रहे हैं, बाकी छोटे छोटे और रह गए हैं। चलिए यहाँ पे इन्हें रखते हैं और आगे अन्य खेत में और जाके देखते हैं। किसान भाइयों, अब मैं दूसरे खेत में आ चुका हूँ और कुछ कुफरी पुष्कर है और कुफरी पुष्कर अभी मैं इस खेत में ज़्यादातर देख रहा हूँ तो ये जो क्रॉप है वो साठ दिन की हो चुकी है और साठ दिन में और जैसा कि अभी इनकी खुदाई भी होनी है तो खुदाई भी हम देखेंगे, लेकिन सब देखेंगे इसमें क्या स्थिति है। देखिए कैमरामैन जरा इधर दिखाएं, देखिए आलू को खोद के ये देख रहे हैं कितने दिन की फसल हो चुकी है और क्या हालत है। और देखिए जैसे कि आपकी साठ सत्तर दिन की क्रॉप का अंदाज़ा आप लगा सकते हैं। देखिए थोड़ा कैमरामैन मेरी तरफ भी दिखाएं, उनको भी दिखाएं, जैसे कि आलू बैठ दिखाया जा रहा है कि भाई क्या आलू की स्थिति है। तो आलू की स्थिति भी काफ़ी सुदृढ़ है। अगर बात करें तो मेरे साथ में एक किसान मौजूद हैं। जी चाचा, क्या नाम है आपका?
मोहन सिंह।
कहाँ के रहने वाले हैं?
वही
कितने बीघा खेत में आप पुष्कर किया है?
बीस
बीस बीघा खेत में पुष्कर किया है। कितने दिन की फसल हो गई होगी?
पैंतालीस
पैंतालीस दिन की। कितने दिन बाद खोदना शुरू कर देंगे?
साठ दिन बाद।
साठ दिन वाले पंद्रह दिन बाद आपकी खुदाई शुरू हो जाएगी। क्या क्या पैदावार निकल रही है?
हाँ बंद या कि सत्तर किलो आते
सत्तर दिन में तो पैर पूरा हो जाता है।
हाँ
क्या कितने पैकेट का बीघा निकलता है? कट्टे का बीघा सत्तर अस्सी का निकल आता है।
हाँ सत्तर अस्सी को। हाँ हाँ।
इससे ऊपर जाता है कि इतना ही रहता है?
हाँ वो पचानवे तक है यहाँ तो।
पचानवे तक का भी होता है। यानी कि अगर बात करें तो अन्य प्रजाति के मुकाबले अच्छा रे वो दे जाती है।
हाँ। हाँ पैदावार अच्छी है।
तीन सौ दो से भी अच्छी दे जाती है।
हाँ।
तीन सौ दो में परसों हमने दिखाया था कि वो बता रहे थे पैंतालीस कट्टे का बीघा, तो आप तो क्या मानने?
पक्का हुआ नब्बे को सौ को।
और जैसे बोलते हैं कुफरी कुफरी पुष्कर जो है काफ़ी वैसा होता है, जैसे कच्ची फसल को लिया पक्की नहीं होती इसकी, पक, पक्की भी होती है।
हाँ पक्की होती है पक्की हुई होती है।
चलिए मान लेते हैं। देखो किसान भाइयों, जिस खेत में मैं मौजूद हूँ इस खेत में बारिश भी हो रही है और मैं मौसम जरा ऊपर दिखाइए और मैं बता दूं आपको सादाबाद क्षेत्र में बारिश का दौर भी शुरू हो गया है। लेकिन मैं यहाँ पर इन किसानों की वो देखने आया था फसल जो है क्या स्थिति है, उसके बाद में ही बात करेंगे। एक और मेरे साथ में किसान मौजूद हैं, इनसे ही पूछ लें। जी चाचा, क्या नाम है आपका, कहाँ के रहने वाले हैं?
श्यामवीर सिंह सलेमपुर।
सलेमपुर गाँव के रहने वाले हैं। आप भी इस क्रॉप को देखने हैं भारी बारिश में, तो बारिश होना शुरू हो गई,
हाँ जी हाँ जी बिल्कुल। हाँ बूंद बांद पड़ी रही है अभी तो।
पड़ रही है सुबह से ही ऐसा ही हाल चल रहा है।
हम्म, हम्म।
तो आप ही बताइए इस पुष्कर के बारे में, आपने पहली बार देखा है कि पुष्कर भी हमारे सादाबाद तहसील में होने लगा है, जबकि पुष्कर जो है रेतीली मिट्टी में ज़्यादा होता है। अगर बात करें तो सोनभद्र, रॉबर्ट्सगंज या इलाहाबाद या इसमें ज़्यादा होता है, लेकिन अब हमारे सादाबाद में जलोढ़ मिट्टी में भी होने लगा।
खूब अच्छा हो रहा है यहाँ पे पुष्कर भी।
कि आपने अपनी अभी को पेड़ खोदा था, एक जो पेड़ खोदा था उसमें कितने आलू निकले थे, और पहले भी आपने आलू खोदा था उसमें भी निकले थे, क्या क्या इसमें
तकरीबन एक पेड़ के नीचे बीस आलू तक निकल आते हैं।
एक पेड़ के नीचे? तो जो किसान जो हैं अलग अलग वो करते हैं, उनके लिए क्या वो करेंगे आप?
जो तो अलग अलग है कोई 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 सा भी बीज बोता है कोई कोई सा भी बोता है।
अलग अलग फार्मूला सबके अपने अपने
अलग अलग अलग
तो आ, बात करें तो इसमें आपने भी देखा है या आपने भी इसको खेत को अंदर खो, खोद के भी देखा अपने हाथों से, तो जो अन्य आलूओं के मुकाबले कैसा है?
फार्मूले को।
जो अच्छा आलू और मुकाबले पैदावार में अच्छा है।
पैदावार
अगर बात करें खाने खाने का स्वाद कैसा होता है इसका?
खाने का स्वाद ठीक है।
यानी पहली बार हो रहा है तो अभी अंदाज़ा नहीं है।
हाँ अभी तो हमने नहीं खाया है लेकिन ठीक ही है कुल मिला के सुना है
चाल तो इसकी लंबी निकली है।
ना ज़्यादा लंबी नहीं है गोली है।
मतलब बीच बीच टाइप में मीडियम टाइप में है।
हाँ हाँ।
तो जैसे कि इसमें क्या क्या आपने प्रोडक्शन के टाइम पे देखा है कि क्या क्या इन्होंने इसका दवाई का या उसका क्या एक ऑर्गेनिक खेती की है?
अभी तो इन्होंने दवाई तो अभी कोई नहीं दी होगी इसके अंदर ना।
मतलब ऑर्गेनिक खेती की है यानी कि देसी खाद वगैरह से उससे बाकी डीएपी बीएपी कुछ नहीं लगाया।
देसी खाद वगैरह दिया है।
तो मेरे पास साथ में एक किसान और मौजूद हैं। जी चाचा थोड़ा आगे आए। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम मुरारी लाल है सलेमपुर के।
कहाँ के रहने वाले हैं? सलेमपुर से। तो आप सादाबाद में तो नया पुष्कर प्रजाति का भी आलू होने लगा।
हाँ जी नया है हाँ।
तो क्या दे, देख रहे हैं आप क्या कैसी पैदावार निकल रही है इसकी?
अच्छी पैदावार है अच्छी पैदावार देता है हमारे हाँ।
अच्छी पैदावार देता है। क्या कितने पैकेट का बीघा निकलता है?
हो जाता है सौ के लमसम हो हाँ अभी तो ये कच्चा है अभी तो टाइम है इसका खुदने का भी तो।
सौ लमसम। आज जो आपने क, क, कच्चे कच्चे में अभी पंद्रह बीस दिन का टाइम है तो अभी जब आपने आलू खोदा है तो कितना वो निकला है एक पेड़ के नीचे?
हाँ। बीस लग रहे हैं इसके पेड़ के हाँ।
एक एक पेड़ के नीचे बीस दाने निकले हैं वो भी अभी मीडियम है अभी बड़ा नहीं हुआ है।
हम्म। हाँ मीडियम और क्या।
तो जब जब एक फ़सल जो आपने की थी लगाई थी उस समय पे आपने इस फ़सल के लिए क्या क्या प्रयोग किया था?
कुछ नहीं इसमें वैसे जोत बढ़िया जुताई करके बो दिया था खाद भी नहीं ज़्यादा डाला इसमें।
कुछ नहीं डाला केवल देसी खाद ही हो रहा है।
हाँ। हाँ जी।
तो इस जब इतनी पैदावार है एक पेड़ के नीचे बीस तो किसान भाइयों ये आपके लिए काफ़ी खुशखबरी है।
हाँ जी हाँ।
मेरे साथ में एक महिला किसान भी मौजूद हैं जो कि इसी खेत के वो कर रही हैं इनसे ही पूछ लेते हैं। आप पुष्कर आलू आपका ही खेत है पुष्कर आलू आपने किया है एक पेड़ के नीचे बीस आलू निकल रहे हैं कैसा महसूस कर रही हैं आप?
हमारा ही है जी। खूब अच्छा महसूस कर रहे हैं और कैसा कर रहे हैं।
तो किसान ये आप प्रगतिशील किसान मुझे लग रहे हैं कि आप प्रगतिशील किसान हैं और आपने इस तरीके का आलू को पहली बार सादाबाद क्षेत्र में किया है। पैदावार कैसी निकली है ताई?
खूब अच्छी नहीं कर रही है पैदावार कैसी लग रही है? देसी खाद से के अभी करा अभी ऐसे खाद लगाया नहीं है इसमें।
केवल देसी खाद लगाया है और कुछ नहीं लगाया।
देसी खाद लगाया है। नहीं।
जब अगर आप ऑर्गेनिक वैसा खाद लगा देते केमिकल वाला तो इससे और ज़्यादा अच्छा हो जाता।
और अच्छा हो जाएगा बहुत मोटा मोटा हो जाता है इससे।
लेकिन अब देसी खाद से इतना ही हुआ है।
देसी खाद से अभी तो इसमें बीस दिन है अभी।
अभी बीस दिन खुदाई के रह गए हैं।
हम्म।
जब खोदेंगे तो क्या देखेंगे आप?
इसमें अच्छा आलू निकलेगा इसमें देखो खूब मोटे मोटे।
अच्छा निकलेगा। आप आप एक महिला किसान हैं तो अन्य महिला किसानों के लिए क्या सलाह देना चाहेंगी कि आलू आलू में कैसे आप अच्छा वो ले सकती हैं मुनाफा?
खूब अच्छा मुनाफा ले सकते हैं।
अगर मेहनत करें तो।
खूब मेहनत से करेंगे तो खूब अच्छा मिलेगा जब मेहनत ही नहीं करोगे तो कहाँ से आएगा।
यानी कि आपने कितना टाइम दिया है इस खेत के लिए?
इसके लिए ये कच्चे आलू हैं भी देखो बीस पच्चीस बीस दिन लगेंगे ज़्यादा फिर गेहूँ करेंगे इसमें हम।
मतलब आप गेहूँ भी करेंगे इसमें?
गेहूँ करेंगे इसमें।
तो ठीक है ताई आपको हमारी तरफ़ से बहुत बहुत शुभकामनाएँ आलू आपका अच्छा निकले अच्छे रेट में बिके। बारिश भी हो रही है कैसा लग रहा है?
बारिश लग रही अच्छा और लग रहा है बारिश और अच्छी पड़ जाती है और फ़ायदा होगा हमें तो।
अभी इसमें फ़ायदा होगा कि अन्य के फ़सलों में फ़ायदा होगा? इसमें
और सब फ़सल में फ़ायदा होगा इसमें भी होगा और फ़सल में फ़ायदा होगा।
मतलब इससे अच्छा बेनिफिट मिल जाएगा बारिश जो हो रही है।
हाँ इससे खाद से बहुत फ़ायदा पड़ेगा।
अच्छा बारिश जी देखिए, इसका इसमें ख़ास बात यह है कि अगर ये बारिश हो जाती है तो इन फ़सलों पे भी काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा।
पड़े हाँ बारिश से फ़ायदा पड़ेगा।
मेरे साथ में ग्राम प्रधान भी मौजूद हैं, इनसे ही पूछ लेते हैं क्योंकि पहली बार इसमें जो आलू हुआ है वो हुआ है पुष्कर, और वो भी ऑर्गेनिक, वो भी और और ऑर्गेनिक खेती हुई है और इसमें जो है ऑर्गेनिक खेती में इनका कोई भी प्रयोग नहीं हुआ है। किसान मेरे साथ में प्रधान जी भी मौजूद हैं और पिछली बार भी मैंने इन्हीं प्रधान से बात कराया था, काफ़ी अच्छा रेस्पॉन्स रहा है। प्रधान जी किसानों को बहुत ज़्यादा प्रेरित कर रहे हैं, एक प्रगतिशील किसानों से ही रूबरू करा रहे हैं बार बार कि जो इनके क्षेत्र में जितने भी किसान हैं वो भी जो कच्ची फसल कर रहे हैं उनका भी अच्छा निकल रहा है। और जहां आज पुष्कर को देखना है, यहाँ तो वाकई में हमें भी अच्छा लग रहा है कि आप लोगों को ये दिखाते हुए कि पुष्कर सादाबाद में भी हो रहा है। अच्छा प्रधान जी, क्या बात है, आपकी प्रधानी में नए नए प्रगतिशील किसान आ गए।
हाँ नए नए वो आ रही है वैरायटी। और <clears throat> आलू अथवा पुष्कर आलू है बड़ी अच्छी पैदा होती है पकेगी तो नब्बे पचानवे कट्टा का भी हुआ पच्चीस दाने बीस पच्चीस दाने।
एक पेड़ के नीचे बीस पच्चीस दाने। तो आ, ये मुझे एक बताइए, प्रगतिशील किसान आ, आप आपके किसान लोग जो हैं अन्य किसानों के लिए काफ़ी मिसाल बने हुए हैं।
हम्म, बढ़िया बढ़िया हाँ बड़े बढ़िया बने हुए।
बने हुए हैं कि नहीं बने हुए हैं? तो ऐसे जो किसान जो अपने हाथ पर हाथ रखे बैठे रहते हैं या पूरे दिन सोचते रहते हैं, सोचते विचारते रहते हैं, उनके लिए क्या संदेश देना चाहेंगे?
आलू जब करें पुष्कर करें तो सबसे अच्छा पैदावार होगी और रेट भी अच्छे मिलेंगे। कोई ऐसा है नहीं पीला आलू हो काटी इसकी सफ़ेद में।
तो खेत के मालिक कहाँ हैं इस समय?
मालिक हम ही मानो हमारे चचे और हम एक ही हाँ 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 हमारे ही हैं
अरे आपके ही प्रधान जी, आपके ही खेत हैं। तो आ, ये तो प्रधान जी तो हमारे मौजूदा हैं, लेकिन आलू भी, आलू के भी काफ़ी मुझे लग रहा है कि प्रगतिशील किसान एक देश की पहचान होते हैं।
ये मौजूदा प्रधान है साहब।
अगर किसान अगर हमारे देश का सुदृढ़ है, किसान हमारे देश का अच्छा है, तो उसके उन्नति के राह खुलते हैं।
राह अच्छे खुलते हैं अच्छी पैदा होगी तो अच्छे अपने पैसे आएँगे किसान खुशहाल रहेगा।
अच्छा अच्छा। तो जो किसान जो हैं काफ़ी लालायित रहते हैं, उनके लिए क्या संदेश देना चाहेंगे जो अभी पुराना आलू बचा हुआ है?
वो तो पुराना आलू है जब वर्षा हो जाए तो नए पुराने आलू का भाव आ जाएगा।
अब तो बरसात हो रही है, आप तुम्हारे खेत में खड़े हैं प्रधान जी, बरसात तो हो रही है, पर इतनी नहीं है अभी है।
वर्षा वर्षा तो हो रही है हाँ अभी अभी इतनी नहीं है कि जो भाव अच्छा भाव आ जाए।
अच्छा बाब वाली चाहिए बरसात, तो कितने घंटे पड़नी चाहिए बरसात?
हाँ। कम से कम दो चार घंटे पड़ जाए।
तो इसे इस फसल पर कोई प्रभाव तो नहीं पड़ेगा?
नहीं इसमें कोई नहीं पड़ रहा है।
इससे फ़ायदा ही रहेगा।
हाँ फ़ायदा ही है इससे तो।
फायदा ही है, नुकसान नहीं है। और नुकसान किन फसलों को होगा?
नहीं नहीं। नुकसान तो अभी किसी को नहीं है। गेहूँ गेहूँ में पहला पानी लेकर आया तो गेहूँ के लिए नहीं है।
अभी किसी
अभी लाया में पानी लगे लगने का आज है।
हाँ तो किसी का अभी नुकसान नहीं है।
अच्छा देखिए भैया भी खोद रहे हैं। देखिए एक मिनट देखिए भैया की तरफ ही कैमरा करिए। भैया निकाल के दिखा रहे हैं कि इन्हें भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। अ, कितना पैकेट एक पेड़ के नीचे एक पेड़ भैया खोदिए जरा। आप आलू के इसको खोद रहे हैं तो आप ये बताइए कितना दाना निकल रहा है?
कौन सत्तर सोलह सत्तर जना निकल रहा है।
सोलह सत्रह निकल रहा है, यानी किसी किसी पेड़ के नीचे बीस भी निकल रहा है।
अभी हाँ निकल रहा है।
तो ये कौन सा आलू है आपका?
ये पुष्कर है ये।
पुष्कर है। और ये पहली पहली बार में ही आपका खेती की है इसकी, तो पहली बार में ही अच्छा रेस्पॉन्स देखने को मिला है।
हाँ। हाँ ये सौ सौ नब्बे सौ के रेट निकलता है इसका।
अच्छा, मतलब अगर आप देखें तो साठ सत्तर दिन में ये पूरा हो जाता है।
हाँ।
ये इसका जो बारिश हो रही है इसका इस पर कोई इफेक्ट है? आप भी प्रगतिशील हैं।
इससे तो कुछ नहीं हो रहा इससे।
मतलब कितनी भी तेज़ बरसात हो जाए नहीं हो पाएगा।
हाँ अब तो पानी पे है ना ये पानी पर अब पानी मांग रहा है ये इसको पानी चाहिए अब।
अब पानी चाहिए और बीस दिन बाद इसे खुदाई कर देंगे।
हाँ कर लो।
और बीस दिन मतलब साठ से सत्तर दिन की ये फसल होती है, इससे ज़्यादा नहीं होती।
हाँ ये नहीं।
तो आप इसे बेचेंगे तो अच्छा मुनाफा मिल जाएगा आपको।
हाँ बेचेंगे। हाँ वो गेहूँ करेंगे इसको होने के बाद।
फिर क्या कर देंगे इस पैसा? चलिए किसान भाइयों, आपने पुष्कर के बारे में जानकारी दी। मेरे साथ में युवा किसान अप्पी पारासर भी मौजूद है, उनसे ही बातें हैं। अगर ये काफ़ी दूर से यहाँ देख के आए कि सोनू भैया यहाँ पे लग रहे हैं खेत में, आखिर क्या बात है कि सोनू भैया आलू के खेतों में ही अपने हाथों को गड़ा रहे हैं। पूछ लें भैया कैसा लगा?
भैया जो आप जो मुहिम किसानों के प्रति आप चला रहे हैं वो बहुत ही अच्छी है। आप प्रोत्साहित किसानों को प्रोत्साहित कर रहे हैं और ये जो मुहिम आपकी पहल जो चल रही है बहुत ही अच्छी है। इससे किसानों को मुनाफा होगा और वो उन, उनका नुकसान नहीं होगा। जिस तरह से व्यापारी उनकी लूट कर लेते हैं उनके आलू की वो लूट होने से बच रही है। कुछ ना कुछ अभी असर दिख रहा है मुझे क्षेत्र में।
तो ये बताइए हमारे द्वारा जो जानकारी दी जा रही है जो आलू से संबंधित, भाव से संबंधित, वो कैसी लग रही है और क्या आ, को, कोई आ, कोई ऐसा मामला सामने आ रहा है जहां हमने झूठ बताया हो या कुछ ऐसा बताया हो कि जहां आपको कुछ आमदनी घटी हो या आप बर्बाद हो गए हो?
नहीं बिल्कुल ही भैया किसानों को बहुत ही बेनिफिट मिल रहा है आपकी बातों से और जो मुहिम आपके प्रति चल रही है बाकी काबिल तारीफ़ है और जो अफवाह जो लोग फैलाते हैं आपके खिलाफ वो बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है।
ये बताइए जिस तरीके से आ, आपका आलू ग्यारह सौ या बारह सौ बिका या नहीं बिका?
हाँ बिल्कुल जो अभी रेट आया था उसमें हाल ही नौ सौ रुपये मैंने नौ सौ रुपये रेट लिया हज़ार भी लिया और अब सात सौ भी लिया था। जब
आप आल, आलू किसानों के लिए क्या गाइड करना चाहेंगे जो आलू किसान जो लगातार हमारे चैनल पर कमेंट करते हैं कि भैया तुम जो वो करते हो, क्या उन्हें कहना चाहेंगे, चैनल से जुड़े या नहीं?
चैनल से बिल्कुल जुड़ें और जानकारी सही प्राप्त करें बिल्कुल सही सोनू भैया सही जानकारी दे रहे हैं उससे मुझे भी बेनिफिट हुआ है और आप भी जुड़ें तो आपको भी बेनिफिट होगा।
जी, तो ये थे मेरे साथ में मैं युवा किसान और ऐसे ही ग्राउंड जीरो से रिपोर्ट देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, पास में ही बेल आइकन है उसे ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए। आज हमने आलू आलू की पुष्कर के बारे में बताया और और जाई और भी जानकारी देंगे और उनसे भी कुछ और पूछेंगे और जानते हैं क्या है पूरे स्थिति पूरे क्षेत्र की, क्योंकि हमने आपको सादाबाद क्षेत्र में 302 की खुदाई दिखाई और आज हमने आपको दिखाई पुष्कर का पूरा ग्राउंड रिपोर्ट। कैसी लगी जानकारी ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताना। और ये देखिए हमारे ये प्रगतिशील किसान हैं और लगते मेरे ताऊ जी हैं और उगई सलेमपुर और ये जो पोस्ट इनकी सलेमपुर पड़ती है, गांव उगई है, तहसील सादाबाद, जनपद हाथरस। और इन इन्होंने ये काफ़ी प्रगतिशील किसान है। मैं आपको बता दूं, ताई जी ने प्रेरणा दी थी, क्योंकि ताई जी अपने गांव से देख के आई थी कि हमारे यहाँ पुष्कर होता है, तुम पुष्कर लगाओ। चाचा ताऊ जी बोले कि नहीं ऐसा नहीं होगा, लेकिन उन्होंने बताया कि पुष्कर ते, तेरे कहने से मैं लगा रहा हूँ, लेकिन देख लियो। लेकिन जब ताई ने कहा अब निकाल के देखना, तो अब एक पेड़ के नीचे बीस पे वो निकले, तो ताऊ खुश हो गए। देखो खुशी भी साफ झलक रही है। जी ताऊ, ऐसी बात है क्या?
ऐसी बात है, बिल्कुल ऐसी बात है।
ऐसी बात है। ये ताई ताई जी ने आपके लिए आप कितना बढ़िया काम कर दिया, बढ़िया किया कि नहीं किया?
बढ़िया कर दिया है, बिल्कुल।
तो महिला सशक्तिकरण के लिए है कि नहीं है?
है।
आप परिवार, इसीलिए तो कहा जाता है कि महिलाएं परिवार, परिवार की कर्ता धर्ता होती हैं।
करता होती हैं।
तो खुश हैं ताई जी के काम से?
बिल्कुल खुश हैं।
ऐसे ही तो अन्य किसानों के लिए क्या कहना चाहेंगे कि महिलाओं का साथ लें कि नहीं लें?
ऐसे। महिला को साथ लें, घर की लक्ष्मी होती है, महिला को साथ लें।
महिलाओं का साथ लें। अच्छा जी जी ताऊ जी बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए किसान भाइयों और किसानों से रूबरू होते हैं और देखते हैं अन्य के खेतों में क्या चल रही है आलू की पैदावार। तो धन्यवाद किसान साथियों, ऐसे ही वीडियो देखने के लिए ग्राउंड से। तो आप लोगों का दिन शुभ हो।